नमस्कार ओमकार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते अंजू जी और सभी दर्शकों को भी नमस्कार।
सर, तो जम्मू कश्मीर में चुनाव से पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच में समझौता हो ही गया है।
वो कहते हैं कि इनको और नहीं और दूसरे को ठोर नहीं। तो इनकी मजबूरी है कि दोनों साथ ही मिलकर के लड़ें, दोनों इतने मजबूत नहीं है कि इंडिपेंडेंटली वो वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला कर सकें। इनको लग रहा है कि वहाँ की जो फ़िज़ा है, वहाँ की जो हवा है, वो बदल चुकी है और जो वहाँ की नदियाँ हैं उसमें बहुत पानी बह चुका है और जो बदलाव है वो साफ-साफ दिखाई दे भी रहा है। इनको भी दिखाई दे रहा है, जम्मू कश्मीर के नागरिकों को भी दिखाई दे रहा है और जो जम्मू कश्मीर को अशांत किए रहते थे उनको भी दिखाई दे रहा है। यानी साजिशकर्ताओं की भी समझ में आ रहा है कि जम्मू कश्मीर अब वो जम्मू कश्मीर नहीं है जब 370 लागू था, 35 ए लागू था, जब फॉरेन फंडिंग जो है वहाँ पर की जाती थी, जब चाहते थे तब पूरी घाटी को बंद करवा देते थे, जब चाहते थे पत्थरबाजी करवा देते थे, जब चाहते थे जहाँ चाहते थे वहाँ के जरिए हिंदुस्तान के दूसरे हिस्सों में भी आतंकवादी वारदातें करवा देते थे और निर्दोषों का खून जो है वो बहता रहता था, हमारे जवान मारे जाते रहते थे। तो सबको पता है कि वहाँ का माहौल बदला हुआ है और ऐसे में जबकि लोकसभा चुनाव में हमने और आपने देखा है अंजू जी, किस तरीके से लंबी लंबी लाइनें लगा करके लोगों ने अ, लोकतंत्र का उत्सव मनाया है और किस तरीके से 50% से अधिक वोटिंग हुई है इसी जम्मू कश्मीर में।
वोट।
तो इन सबको पता है कि ये चुनाव भी इनके लिए आसान नहीं होगा और चूँकि ये परिसीमन के बाद चुनाव हो रहा है और जो जम्मू संभाग है वहाँ भी सीटें बढ़ी हैं, ऊपर भी एक सीट बढ़ गई है, तो इसलिए हाथ मिलाए हैं इन्होंने। लेकिन हाथ मिलाने के बावजूद बहुत सारे प्रश्न हैं जिनके जवाब अभी कांग्रेस को भी देने हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी देने हैं।
सर, लोकसभा चुनाव में तो हमने ये भी देखा कि उधर पीडीपी से महबूबा हार गई, यहाँ से उमर अब्दुल्ला हार गए, तो वो झटका भी उनको लगा हुआ है और उस झटके से भी डरे हुए होंगे, इसीलिए अलग-अलग नहीं लड़ रहे हैं। लेकिन इस कवायद में आपको नहीं लगता कि पीडीपी को बिल्कुल पीछे ही छोड़ दिया इन लोगों ने, उनको पूछा तक नहीं?
देखिए, महबूबा मुफ्ती की जो हार है वो तो अपने आप में महबूबा मुफ्ती की कुल मिलाकर के जो पॉलिटिक्स है, जो पाक परस्ती वो दिखाती रही हैं और जिस तरीके से आतंकवादी जो मारे जाते थे उनके घर वालों के बीच जाकर के उनको संवेदनाएं प्रकट करती थी वो, और जिस समय वो मुख्यमंत्री भी थी और भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से मुख्यमंत्री थी, भारतीय जनता पार्टी उनकी सरकार में शामिल थी, उस समय भी जब ऑपरेशन होते थे आतंकवादियों के खिलाफ तो किस तरीके से भीड़ इकट्ठा कर ली जाती थी कुछ ही समय में, तो वो सब चीज़ें जो हैं लोग भूले नहीं हैं। और महबूबा मुफ्ती की जो हार है वो उनके लिए भी एक संदेश और संकेत है, अगर वो समझना चाहें तो। लोकसभा चुनाव में वो एक ही सीट की डिमांड तो कर रही थी इस गुपकार गैंग से कि साहब एक सीट हमें दे दो, वो भी नहीं दी, उस पर वो लड़ी और हार गई।
हम्म।
तो और उमर अब्दुल्ला तो ऐसे आदमी से हार गए जो, जो आतंकवादियों को बिरयानी खिलवाता था और जो इस समय तिहाड़ जेल में पड़ा हुआ है, राशिद इंजीनियर।
हम्म।
तो इन सब लोगों के लिए एक सीख है। अभी तो खैर ये देखना और भी दिलचस्प होगा कि उमर अब्दुल्ला जो कह रहे थे उस पर कायम रहते हैं या पलट जाते हैं। उन्होंने एक ऐलान किया था हारने के बाद कि साहब जब तक जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा बहाल नहीं होगा तब तक मैं चुनाव ही नहीं लड़ूंगा।
चुनाव में। हम्म।
आज फारूक अब्दुल्ला से पूछ लिया किसी पत्रकार ने कि आप चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, तो आए बाएं साएं करने लगे। वो कहने लगे कि नहीं, मैं आपके इस सवाल का जवाब नहीं दूंगा। क्यों नहीं देंगे? इसलिए नहीं देंगे कि अभी तक भी उनके बेटे का रुख स्पष्ट नहीं है कि वो चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, और अगर नहीं लड़ेंगे तो फारूक अब्दुल्ला को लड़ना पड़ेगा, क्योंकि खानदान में से किसी एक को तो सदन का सदस्य बनना पड़ेगा, विधानसभा का सदस्य बनना पड़ेगा। तो अभी इनकी अंदरूनी प्रॉब्लम से ही कई तरह की हैं। जो मैं बात कह रहा कि कई सवालों के जवाब अभी देने हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी और कांग्रेस को भी, तो उसका, उसका विस्तार में अगर मैं बात करूं तो कांग्रेस पार्टी को ये स्पष्ट रूप से घोषणा करनी पड़ेगी कि अगर वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ मिलकर के चुनाव मैदान में जा रहे हैं तो 370 वापस लाएंगे, इसका ऐलान करना पड़ेगा उनको।
हाँ।
आज भारतीय आज भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता हैं चुग साहब, उन्होंने ये एक कांग्रेस के सामने सवाल खड़ा कर भी दिया है।
एनसी तो
उन्होंने कहा है कि बताए कांग्रेस के 370 वापस लाएगी क्या, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस तो कह रही है कि हम 370 वापस लाएंगे।
हम्म।
उसने तो 10-12 बड़ी घोषणाएं कर दी हैं। तो आप बताइए अगर उनके साथ मिलकर के लड़ रहे हैं तो आप भी 370 वापस इम्पोज करेंगे, 35 ए लाएंगे? ये इसलिए भी कांग्रेस के लिए जीवन और मरण का प्रश्न बन जाएगा क्योंकि घाटी में तो कांग्रेस का कुछ खास लेना देना उतना है नहीं। नीचे जो जम्मू का पूरा संभाग है, पूरा रीजन है, जहां 43 विधानसभा सीटें हैं, तो वहां पर इनको अगर ये 370 वापस लाने की बात करते हैं तो कांग्रेस बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा।
हम्म।
तो इसलिए कांग्रेस जो है वो अभी तक भी 370 वापसी के सवाल पर चुप्पी साधे हुए है।
पर सर एक चीज और है कि यहाँ पर राहुल गांधी पहुंचे तो उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए सबसे पहले तो ये कहा कि उनका खून का रिश्ता है कश्मीर के साथ। मैं चाहती हूँ मेरे दर्शकों को थोड़ा आप समझाएं कि कौन से खून का रिश्ता है उनका कश्मीर के साथ, किस तरह से कनेक्टेड है वो कश्मीर के साथ। मतलब इलाहाबाद में रहने वाले, प्रयागराज में रहने, घर है बड़ा सा नेहरू परिवार का, फिर वो नेहरू सरनेम भी नहर से कहीं से मिला जो बहती थी, तो फिर वो कश्मीर से क्यों जुड़ गए?
<laughs>
और राहुल हर जगह पहुंच के खून का रिश्ता कश्मीरियों के साथ जोड़ लेते हैं, तो पता होना चाहिए लोगों को कि आखिर क्यों वो इस तरह का डायलॉग बार-बार बोलते हैं, किसको बेवकूफ बनाते हैं?
नहीं, इनका तो कम से कम कोई लेना देना नहीं है, ना इनका लेना देना है और ना ही इनकी पहली पीढ़ी यानी राजीव गांधी, संजय गांधी का कोई लेना देना है, बल्कि इंदिरा गांधी का भी कुछ खास लेना देना नहीं है। लेना देना था मोतीलाल नेहरू का। वो जम्मू कश्मीर से आकर के प्रयागराज में बसे थे और नेहरू का भी थोड़ा बहुत हम कह सकते हैं।
हम्म।
हाँ, अगर अपने पड़नाना और मोतीलाल नेहरू से अगर आप अपना रिश्ता जोड़ करके ये सब कह रहे हैं तो फिर ये भी स्पष्ट करना पड़ेगा कि आपके रियल दादा यानी जो पारसी समुदाय से आते थे फिरोज गांधी, फिर उनसे आप रिश्ता रखेंगे या अपने नानाओं से और पड़नानाओं से रिश्ता रखेंगे?
हम्म। हम्म।
क्योंकि भारत में तो जो वंशावली चलती है वो नाना और पड़नाना से तो नहीं चलती है, वो तो दादा से चलती है।
हाँ जी। बिल्कुल।
तो दादा और दादी जो हैं वो तो पारसी थे और फिर नीचे तक भी सारा कुछ वैसे ही चलता है और पूरा गड्ढमड है एक्चुअल में।
हम्म।
अब आप देखिए, इंदिरा गांधी ने एक पारसी से शादी की थी, इनके जो पापा थे उन्होंने कैथोलिक से शादी की थी और अभी राज, राहुल गांधी के बारे में भी तमाम तरह की टिप्पणियां जो हैं वो और खुलासे जो हैं इधर शोएब चौधरी जो बांग्लादेशी पत्रकार हैं, उनकी तरफ से हो रही हैं। तो वो भी किसी हिंदू लड़की से शादी नहीं की है इन्होंने और शायद करने की संभावना भी नहीं है।
हुँ।
एक बिना शादी के ही कोई एक मैरिड लाइफ जो है ये विदेशों में जी रहे हैं। दो बच्चों के बारे में भी खुलासे हो रहे हैं, एक 19 साल का है, एक 16 साल की बेटी है। उस पर अभी तक भी राहुल गांधी ने जबान नहीं खोली है, इनकी पार्टी ने भी जबान नहीं खोली है।
हुँ।
जबकि जब आप सार्वजनिक जीवन में हैं तो आपको अगर आपके बारे में लगातार कोई खुलासा कर रहा है, लगातार आपका आपके रहस्यमय जीवन के बारे में परतें खोलता जा रहा है, तो कम से कम आपकी तरफ से, आपकी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से कोई तो बयान आना चाहिए, कोई तो खंडन होना चाहिए। और अगर वो झूठ बोल रहा है तो उस पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, पर वो सब चीज़ें हो नहीं रही हैं।
बिल्कुल।
तो राहुल गांधी अब वहाँ जाकर के अपना खून का रिश्ता, अगर मोतीलाल नेहरू वाला खून का रिश्ता जोड़ना चाह रहे हैं तो अलग बात है, पर इन्होंने रायबरेली में और अमेठी में जाकर के भी बहुत सारे बयान दिए थे अंजू जी, वो आपको याद होंगे। ये मेरा घर है, ये मेरा परिवार है, ये कैसा घर और परिवार है भैया? जिनके घर और परिवार होते हैं वो तो रोज़ शाम को अपने घर में ही आते हैं, अपने परिवार के बीच ही आते हैं, वहीं रहते हैं।
हुँ।
तुम्हें तो कई कई साल हो जाते हैं वहाँ गए हुए और फिर भी तुम घर बताते हो। अभी जम्मू कश्मीर को भी अपना घर बता रहे हो, जबकि जम्मू कश्मीर में जाते ही तब हो जब चुनाव आते हैं, उसके अलावा तो कभी जाते नहीं हो। तो लोग इन सब चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से जानते और समझते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी है, बयानबाजी के अलावा कुछ नहीं है।
अच्छा। सर और क्या होता है ना कि पुश्तैनी घर जो होता है गाँव में वो तो हमेशा रहता है। आपके पड़नाना नाना भी अगर रहे होंगे तो जम्मू कश्मीर में कोई तो ऐसा गाँव होगा जहाँ पर आपकी प्रॉपर्टी होगी। अब वहाँ तो जाएँ, दिखाएँ तो सही कि ये मेरे नाना रहते थे या पड़नाना रहते थे भाई इसलिए मैं यहाँ का हूँ। तो वैसा भी तो कुछ नहीं है। हम सब लोग गाँव से आते हैं सर, हमारे गाँव में हमारी पैतृक संपत्ति तो है। हम सब जब जब कभी भी जाते हैं तो हमें पता होता है यहाँ हमारे दादा रहे, परदादा रहे, जो भी रहे, हमारी प्रॉपर्टी तो वहाँ होती है। तो ये तो एक झोंपड़ी भी नहीं दिखा पाते जम्मू कश्मीर में कि ये हमारी है या मोतीलाल नेहरू की रही होगी, लेकिन फिर भी दावा करते हैं खून का रिश्ता है। और फिर उन्होंने फिर वहाँ पर सर एक बात और बोली कि मैं आइसक्रीम खा रहा था। फिर कुछ लोगों ने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोग आपको प्यार नहीं करते, तो मैंने कहा नहीं मैं उनसे मोहब्बत करता हूँ, मतलब मोहब्बत की दुकान वहाँ भी चल रही थी। आइसक्रीम अभी भी खाई जा रही है सर, थोड़े बड़े हो जाएँगे क्या कभी?
ये एक्चुअल में जम्मू कश्मीर की आइसक्रीम ही खाना चाहते हैं, वही मैसेज इन्होंने वहाँ जाकर के दिया है। अब आप घर की बात कर रही थी, घर घर तो इतने उजड़े हैं इनके टाइम में, फारूक अब्दुल्ला के टाइम में भी और कांग्रेस के टाइम में भी, कि सदियों लग जाएंगी वो फिर से सारे घर बसाने में।
हुँ।
और शायद जितने लोगों ने अपने घर छोड़े हैं, अपनी ज़मीन छोड़ी है, अपनी जड़ें छोड़ने के लिए अभिशप्त किए गए हैं, उनको वापस जम्मू कश्मीर लौटने, वहाँ बसने में पता नहीं कितनी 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 सदियाँ लगेंगी।
हुँ।
मैं तो आपका एक पुराना वीडियो कभी-कभी देखता हूँ, आप आप बहुत भाव विह्वल हो गई थी जम्मू कश्मीर का के लोगों का जो ज़मीन से जो उखड़े थे वो, और उन पर क्या बीत रही हैं और वो कैसे इस देश के अलग-अलग हिस्सों में कितनी बदहाली की स्थिति में जीवन जीने के लिए अभिशप्त हैं। ये पाप जो हैं किसी और ने थोड़ा किए हैं, इन्हीं लोगों ने किए हुए हैं। इन्हीं लोगों ने अलगाववादियों को हवा दी है, इन्हीं लोगों ने आतंकवादियों को हवा दी है, इन्हीं लोगों ने जम्मू कश्मीर से लाखों हिंदू परिवारों को पलायन करने के लिए मजबूर किया है। जिस समय इक्यानवे में वो सब हुआ था, उस समय यही फारूक अब्दुल्ला लंदन में पड़े हुए थे अपनी ससुराल में, चीफ मिनिस्टर रहते हुए।
बिल्कुल।
तो इन लोगों ने जो पाप अतीत में कर रखे हैं जम्मू कश्मीर को ले, मैं तो मैं तो हैरान रह जाता हूँ ये कैसे कैसे बयान देते हैं।
हुँ।
राहुल गांधी का एक और बयान आपकी नज़र से गुजरा होगा और दर्शकों की भी नज़र से गुजरा होगा। इन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर का दुख दर्द मिटाना ही मेरा लक्ष्य है।
जी, जी, जी। ये उसी द उसी दौरान का है।
जम्मू कश्मीर का दुख दर्द मिटाना आपका लक्ष्य है और आप, आपका जो अतीत है, आपकी कांग्रेस सरकारों का जो अतीत है, वो तो ऐसा है जिन्होंने दुखों के भंडार छोड़े हुए हैं जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए।
बिल्कुल।
अगर जम्मू कश्मीर के लिए वाकई किसी ने कुछ किया है तो उस आदमी का नाम नरेंद्र मोदी है और बहुत अल्पकाल में करके दिखाया है। 2019 5 अगस्त भारत के और दुनिया के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में दर्ज हो चुकी है, जब वहाँ से स्पेशल स्टेटस छीन वापस लिया गया, ख़त्म किया गया, पैंतीस ए हटाया गया, बाहर के लोगों के लिए भी रास्ते खोले गए कि वो वहाँ जाकर के बस सकते हैं, ज़मीनें खरीद सकते हैं, अपने घर बना सकते हैं। ऐसे लोग जिनको उनके मूल और मौलिक अधिकारों से वंचित कर दिया गया था, उनको भी उनके अधिकार दिए गए हैं। अब उनको जाकर के वोटिंग का अधिकार मिला है, सुरक्षित सीटें वहां तय की गई हैं।
और अब हर वर्ग वहाँ चुनाव लड़ सकेगा और जम्मू कश्मीर विधानसभा में अपना प्रतिनिधित्व कर सकेगा। इतने बड़े सुधार वहाँ किए गए हैं और इतना एक तरीके से भारत की सरकार ने अपने खजाने का मुँह खोला है जम्मू कश्मीर के लिए कि आज वहाँ चेनाब नदी पर दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे ऊँचा रेलवे ब्रिज भी हमें दिखाई देता है। उस रेलवे ब्रिज पर गाड़ी भी दौड़ती हुई दिखाई देती है। अब वहाँ के बच्चों के हाथों में पत्थर नहीं हैं।
हम्म।
अब वहाँ के लोगों का, निर्दोषों का खून नहीं बहाया जा रहा है। इक्का दुक्का फ्रस्ट्रेशन में टारगेटेड आतंकवादी वारदातें कराई जाती हैं स्लीपर सेल के द्वारा। अब किसी की हिम्मत आमतौर पर नहीं है। जितने आतंकवादी पिछले दस सालों में मारे गए हैं वो अपने आप में एक इतिहास है। हालाँकि हमारे सुरक्षा बल भी मारे गए, हमारे आम नागरिक भी मारे गए, लेकिन कम से कम एक सरकार ऐसी है जो ये सार्वजनिक तौर पर दावा भले ही ना करती हो कि आपका दुख दर्द मिटाना ही मेरा लक्ष्य है, पर वो करके दिखा रही है। उनका तो अतीत ही बहुत स्याह है।
सर, दुख दर्द जो कांग्रेस ने दिए हैं उन्हीं पर मरहम लगाने की अगर बात कर रहे हैं राहुल गांधी, तो फिर तो जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है सर, घोषणा पत्र में, कि वो कश्मीरी हिंदुओं को, पंडितों को बसाने की, उनकी वापसी के लिए काम करेंगे, तो उनको भगाया क्यों था? भाग भगाने में तो यही सब लोग थे। पहले उनको उजाड़ा और अब अब फिर से ये दावा कर रहे हैं कि हम उनको बसाएँगे। अब उनकी घोषणा पत्र में जो घोषणा है सर, वो इतनी लोक लुभावन है जो अब जाकर बदली है, पहले कहाँ थी ये सारी बातें? आर्टिकल 370 को वापस क्या कोई राज्य सरकार ला सकती है? किसी राज्य सरकार का ऐसा मैनिफेस्टो हो सकता है सर जिसमें ये बात कही जाए कि हम आर्टिकल 370 को ले आएँगे? वो संविधान के तहत संसद में लिया गया फैसला है और ये राज्य में इस तरह का लॉलीपॉप लोगों को पकड़ा रहे हैं, किसको बेवकूफ बना रहे हैं?
झूठ पर आधारित राजनीति चल रही है इस देश में, खास तौर से जो विपक्षी दल हैं उनकी। लोकसभा चुनाव में भी हमने देखा है कि उसके घातक नतीजे भुगतने पड़े देश को भी और भारतीय जनता पार्टी को भी। ये तो thank God के इन तमाम झूठों और गलत तरीके के प्रचार के बावजूद नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए।
बिल्कुल।
240 सीटें फिर भी आ गई। पर यही सब दुष्प्रचार, और ये किस लिए कह रहे हैं कि साहब कश्मीरी हिंदुओं को हम वापस ला करके बसाएँगे, क्योंकि अब उनके वोट लेने हैं, उनके परिवारों के वोट लेने हैं।
हम्म।
उनमें से घाटी में से बहुत सारे निकल करके जम्मू क्षेत्र में भी आकर के बस गए थे, बहुत सारे देश के अलग-अलग हिस्सों में जाकर के बस गए।
बस।
तो ये एक तरीके से उनके जख्म जो हैं उनको कुरेदने की ही हरकत है और कुछ नहीं है। और जिस तरह के ये आश्वासन दे रहे हैं, जिस तरह के वादे कर रहे हैं, जो बात मैं कह रहा था कि कांग्रेस को जरा स्पष्ट करना चाहिए ना, जिनके साथ आप चुनाव लड़ रहे हैं, उनके घोषणा पत्र से आप सहमत हैं क्या कि 370 वापस लेकर के आएँगे?
हुँ।
जरा कांग्रेस कहे, ऐलान करे इस चीज को।
बिल्कुल सर, और आपने याद दिलाया क्योंकि मोदी जी को लेकर भी बड़े मंच से राहुल गांधी ने एक पर्सनल अटैक किया कि मोदी जी के कंधे आपने देखे हैं कैसे हैं? अब पहले वो 56 इंच की छाती लेकर घुमा करते थे, इस बार के चुनाव में तो उनको ऐसी हार मिली है कि अब कंधे झुकाकर आते हैं।
देखिए, इनकी जो ये बकवास है इस पर तो हमें टिप्पणी भी नहीं करनी चाहिए, हमें चर्चा भी नहीं करनी चाहिए। कहाँ गंगू तेली और कहाँ राजा भोज। तो नरेंद्र मोदी का जो एक कद है, जो स्थान है, वो कहाँ है आज पूरी दुनिया जानती है। नरेंद्र मोदी तो आज की तारीख में यूएस जैसी महाशक्ति से भी नहीं डरते हैं। उनके जो पहले दिशा निर्देश आया करते थे पूर्ववर्ती सरकारों के लिए, और सरकारें मान भी जाती थी कि साहब अमेरिका की तरफ से ये कहा गया है, होती सलाह थी पर होते थे वो दिशा निर्देश भी कि साहब ऐसा मत करिए, वैसा मत करिए। नरेंद्र मोदी मान रहे हैं। उनकी तीसरी बार शपथ ग्रहण के बाद पहली आधिकारिक विदेश यात्रा मास्को की थी, रूस की थी, और पुतिन से जाकर के गले मिल रहे थे।
हुँ।
उन पुतिन के साथ गले मिल रहे थे, उनसे शिखर वार्ता कर रहे थे, जिनको अमेरिका और पूरे नेटो सदस्य देश पूरी दुनिया में अलग-थलग कर देना चाहते हैं, जिनको फना कर देना चाहते हैं, खत्म कर देना चाहते हैं, इररिलेवेंट कर देना चाहते हैं। ऐसे में अगर नरेंद्र मोदी जाकर के उनको गले लगा रहे हैं तो ये अमेरिका को भी संदेश और पूरी दुनिया के लिए भी एक तरीके से वो जो कहते हैं ना कि ढोल बजा करके किसी को बताना, मुनादी करना कि हम रूस के साथ खड़े हुए हैं।
हुँ।
किस-किस तरह की बातें नहीं की गई थी। यूरोपियन कंट्रीज ने किस-किस तरह की बातें नहीं की थी जब एस जयशंकर ने वहीं बैठ करके उनको जवाब दिए थे। कहा था कि साहब यूक्रेन और भारत का, रूस का युद्ध चल रहा है और भारत जो है वो रूस से कच्चा तेल खरीद करके, ईंधन खरीद करके उसकी आर्थिक सहायता कर रहा है।
हुँ।
तो एस जयशंकर ने के पूछ लिया था कि जितना हम महीने भर के लिए अपना ईंधन खरीदते हैं ऊर्जा ज़रूरतों के लिए, उतना ईंधन तो यूरोपियन देश सुबह से लेकर के दोपहर तक खरीद लेते हैं। तो यूरोपियन देश मदद नहीं कर रहे हैं रूस की, भारत कर रहा है। तो ऐसे सीधे-सीधे जवाब अब भारत देने लगा है, नरेंद्र मोदी देने लगे हैं, उनकी सरकार देने लगी है। और नरेंद्र मोदी पहले भी सीना चौड़ा करके ही आते थे, आज भी सीना चौड़ा करके ही आते हैं। नरेंद्र मोदी पर कोई एक आधा सेंटीमीटर का दाग भी लगा हुआ नहीं है। नरेंद्र मोदी अपने परिवार के लिए, अपने भाई भतीजों के लिए, अपने जीजा के लिए और दूसरे लोगों के लिए राजनीति नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
नरेंद्र मोदी अपनी बहन के लिए कि उनको वायनाड से लड़ाना है या दूसरी जगह से लड़ाना है, क्या करना है, उसके लिए राजनीति नहीं करते हैं। वो 24/7 देश के लिए काम कर रहे हैं, वो देश के लिए ही सारा कुछ करते हैं। और पहले मास्को की यात्रा पर थे, अब पोलैंड की और कीव की यात्रा पर हैं, यूक्रेन की यात्रा पर हैं।
और यूक्रेन।
पहले पुतिन से बात की, आप जेलेंस्की से बात करेंगे।
हम्म।
यानी नरेंद्र मोदी क्या हैं और क्या कर रहे हैं, इसके बावजूद कि पूरे नेटो देश और अमेरिका ये चाहता है कि ये युद्ध चलता रहे, नरेंद्र मोदी इस युद्ध को रुकवाने के लिए और शांति स्थापित करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। तो नरेंद्र मोदी का नाम लेकर के अगर आप सुर्खियां बटोरना चाहते हैं, और सुर्खियां आपको मिल भी जाती है, क्योंकि भारतीय और विदेशी मीडिया में नरेंद्र मोदी के को कोई गाली दे तो उसको हाईलाइट करने वाले बहुत बैठे हुए हैं। तो वो अगर आपको हाईलाइट चाहिए, सुर्खियां चाहिए तो ठीक है, पर जो मैंने शुरू में कहा था, दोहराना नहीं चाहता, कहाँ गंगू तेली और कहाँ राजा भोज, तो ये कोई आपस में किसी तरह का कोई जोड़ ही नहीं है और किसी तरह का कोई स्तर और अनुभव भी नहीं है। नरेंद्र मोदी का सार्वजनिक जीवन जो है वो तपा हुआ एक सोने की तरह है और ये पैराशूट से उतरे हुए जबरन थोपे गए नेता हैं, जिसको देश तो स्वीकार कर ही नहीं रहा है। कांग्रेस के भीतर से भी इनके नेतृत्व को लेकर के लगातार चुनौतियां खड़ी की जाती रही हैं।
सर, आपके हिसाब से क्या जम्मू कश्मीर जीतना कांग्रेस के लिए एक बड़ी चुनौती, क्योंकि जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं वो कह रहे थे कि अगर हम जम्मू कश्मीर जीत लेते हैं तो फिर हम पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा कर लेंगे। ये मल्लिकार्जुन खड़गे श्रीनगर में ही बोल रहे थे इसी कार्यक्रम में जहां पर राहुल गांधी ये सारी बातें बोल रहे थे। आप बताइए, कब्जा कर लेंगे वो हिंदुस्तान पर?
यही तो इनकी बदनीयती है, कब्जा करने की जो नीयत है। जैसे बीएनपी ने जमाते इस्लामी के जरिए बांग्लादेश में बिना चुनाव हुए, बिना जनता के द्वारा चुने, वहां की सत्ता पर एक तरीके से कब्जा कर लिया है, अराजकता फैला करके और एक चुनी हुई प्रधानमंत्री का तख्ता पलट करके। सलमान खुर्शीद का बयान क्या आया, मणिशंकर अय्यर का क्या आया, इन सब के जो बयान आ रहे हैं। अभी राकेश टिकैत ने क्या कहा दो दिन पहले ही, और ये लोग भी क्या ख्वाब देख रहे हैं।
बताइए।
राहुल गांधी ने क्या कहा था चुनाव प्रचार के दौरान, तीसरी बार भी अगर ये बन गए, इन्होंने संविधान में संशोधन करने की कोशिश की तो पूरे देश में आग लग जाएगी। तो ये तो वो लोग हैं जो कब्जा ही करना चाहते हैं, क्योंकि देश की जनता तो इनको रिजेक्ट कर चुकी है। अब मुझे ये बताइए अंजू जी, कितने राज्यों में सरकारें हैं इस समय कांग्रेस की? एक कर्नाटक, एक तेलंगाना और एक आपका स्टेट हिमाचल। तीन जगह इनकी सरकारें हैं, बाकी पूरे देश में कहीं इनकी सरकार नहीं है। झारखंड में ये गवर्नमेंट में शामिल हैं बस, और मुख्यमंत्री वहां भी हेमंत सोरेन है।
हम्म।
तो कुल मिलाकर के साढ़े तीन राज्य आप समझ लीजिए कांग्रेस के लिहाज से, और आप सपने देख रहे हैं पूरे देश पर कब्जा करने के। तो ये हिमाकत अगर आप करेंगे या सोचेंगे तो इस देश की जनता अब जागरूक है, उनको पता है कि वास्तव में देश के लिए काम कौन कर रहा है और कब्जा करके उनकी नीयत क्या है, ये भी सब लोग अब जान चुके हैं। इसलिए इस तरह की भाषा का प्रयोग ना ही करें तो बेहतर है। हाँ, अगर सेवा भाव आपके दिमाग में होता, कब्जा ना करने का ना होता, तो आपकी जबान से सेवा भाव ही निकलता कि हम जम्मू कश्मीर की सेवा करना चाहते हैं, लोगों के जख्म भरना चाहते हैं, अतीत में जो हमने पाप किए हैं उनका प्रायश्चित करना चाहते हैं, तब तो समझ में आता।
हम्म।
आप कब्जा करने की बात कर रहे हैं।
पर सर, जैसे हम नेशनल कॉन्फ्रेंस के घोषणा पत्र की बात कर रहे थे, उसमें तो पाकिस्तान से बातचीत करने की के दावे भी किए जा रहे हैं कि हम सरकार में आए तो पाकिस्तान से बातचीत का रास्ता भी खोलेंगे। तो क्या उसको लेकर भी तो कांग्रेस को सफाई देनी चाहिए ना कि ये सब क्या हो रहा है?
नहीं, राज्य सरकारें क्या किसी देश से, बाहरी देश से बात कर सकती हैं?
हम्म।
क्या विदेश नीति किसी राज्य सरकार का के उसमें है, अनुसूची में है?
हम्म।
तो इतनी अकल तो होनी चाहिए इनको। पाकिस्तान परस्ती दिखाना और जो पाकिस्तान परस्त वहां पर मतदाता हैं उनके वोट हासिल करने के लिए ये सब बयानबाजी करना, वो एक अलग बात है। लेकिन जो चार्टर है, जो नियम है, जो कायदे हैं, जो कानून है, जो संविधान है, उसके इतर जाकर के आप पाकिस्तान से जाके बात कर लेंगे।
और जिन दिनों फारूक अब्दुल्ला मुख्यमंत्री थे या उनके बेटे मुख्यमंत्री रहे या पीडीपी की चीफ, उनसे पहले उनके पिताजी मुफ्ती मोहम्मद सईद रहे, डायरेक्ट कभी पाकिस्तान से बात करने की इनकी हिम्मत हुई, हिमाकत की इन्होंने?
हुँ।
नहीं की, क्योंकि पता है कि जब भी इस तरह की हिमाकत की जाएगी सरकार को बर्खास्त कर दिया जाएगा, क्योंकि आप संविधान विरोधी काम कर रहे हैं। तो ये सब बयानबाजी है अंजू जी, इनका कोई मतलब नहीं होता।
बिल्कुल सर, लोगों को बहलाने के लिए, लॉलीपॉप थमाने के लिए क्योंकि वहाँ पर पाक परस्त लोगों की तादाद कम भी नहीं है, तो उनके वोट हासिल करने के लिए ये सब पैंतरेबाज़ी हो रही है। लेकिन कांग्रेस अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ जा रही है, तो अभी तो सीटों के बँटवारे को लेकर भी चर्चा होगी, उस पर कितनी रज़ामंदी होती है और किस तरह से बात आगे बढ़ती है। लेकिन इतना ज़रूर है कि कांग्रेस के लिए एक चुनौती है जम्मू-कश्मीर में और नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी आप जो इतिहास हम लोकसभा में देख चुके हैं क्या हाल हुआ है, उसमें लगता है कि दोनों के लिए रास्ते बहुत मुश्किल हैं, इसीलिए हाथ पकड़-पकड़ कर साथ चलने के लिए दोनों साथ में आ गए हैं। सर, आपने इस विषय पर विस्तार से जानकारी दी, मेरे लिए समय निकाला, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
जी बहुत नमस्कार।